हाई दोस्तों आप सबका स्वागा था आप सबके अपने चैनल जाने अरहाज एंटर्टेंड मेरा मैं हूर अच्छी चेक तो आज हम लोग बात करेंगे मनगरु माले जोकी रिलीज हुई थी 2006 में ये कनाडा मूवी और एक लव स्टोरी है तो अपि आप लोग सोच रहोगे कि भाई मैं एक लव स्टोरी को क्यों सजेस्स कर रहा आप लोग को इसमें क्या अलग हटके देतने हो मिला है क्यों हमने अलोडी बहुत सारी लव स्टोरी मैं देखा तब आए वहाकर मैं में यह उई किए कहानी आप लोगों तक पहुस्टी आप लोग जरूर देगना зал को इस तरह से जिस अप्यार से इस तरह से फिल्म को बनाया न वह आपको दिल को चुछ जाएगी और इस फिल्म की जो एक्टर गनेश और और एक और करेक्टर देवधास या रिबिट का ये दो ये दो ये दो आपको रूमाल या हेंगड़ श्प्टि जरूरत पढ़ने वाली इस फिल्म की खतम होने तक है और यह फिल्म देखोगा तो इतना रियलिश्टिक हमें बनाए गई कि आपको कहीं से भी कुछ भी फेक नहीं लगता कुछ भी बनावटी नहीं लगता है कि आप बॉल्यूड के लवस्टोरी देखोगा तो काफी इस सरा तक है इस सब चीजे रियल लैप में अब नागेश्टि नारायन अब प्रितम का इतना लाजाओ उस एक्टर ने रोल प्लेए कि मतलब वह अपके आखों में आसु आ जेंगे भी इस फिल्म को देखोगे तो और सपेशली जो खरगोश रैबिट एंड में प्रितम और देवदास आपके आपके आखों में आसु आखों में आसु लेकर आजाएंगे और आप लोग यह हमने आस तक कैसे नहीं देखी मैं आपको इस लव स्टोरी की कहानी बता हुआ लेकिन आपको छोटी सी पार्ट बता हुआ इस फिल्म को देखना लेंग्वेश में जाना अगर आप यह लव स्टोरी देखोगे तो मेरे लिए one of the best love stories में से एक थी लेकिन आज जब मैं यह फिल्म को देखा तो मेरे आखों से आसु हगए मैं आपको बताने सकता इसका जो जिस तरह से फिल्म आगे बढ़ती ना इतना इमोशनली आपको जिंजोर देगी ना कि मेरे बास वर्ट नियाज बताने के लिए फिर हम को पता चलता कि नंजीनी की शादी आरड़ी कहीं पर तैय हो चुकी है उसके बात कहानी में क्या twist and turns आता है यह सब को जानने के लिए आपको यह मूवी देखने मड़ेगी इस मूवी में आपको गनेश और पूजा गांधी के अलावा आप अनंतनाक सर भी देखने को मिल अगर जो पत्थर दिल का अदमी बस वही नहीं रोगा बाकी जो भी इस फिल्म को देखे कर नहीं बहुत रहेगा कि इस फिल्म में जो बेग्रांड म्यूजिक इतनी इमोशनल करती है वो सीन्स पे इतनी हावी हो जाती कि मताँ आपके आखों से आसो जाते है और प्लस बार मनने इस फिल्म एक में दृक्तर बारिश को आप रोमेंटिक सीन में भी इस एक से बती अलग लग लकता हैशिह को है वो इस फिल्म में बारिश का जो देरेक्तर ने खरन को पना सीन इतना जबर्द सकता और वही बारिश को जब उसने इमोशनल सीन में यूज किया तो आपके आखों से आसुआ रुकते ही नहीं है और यह फिल्म एक मेरी लाइफ की वरब की बैश लव स्टोरी में से एक है यह वीडियो जादी बड़ी हो सकती क्योंकि यहां पर मैं मुझ सब्सक्राइब्टे में लगे ती उसके अलावा ऐट 65 नेसी इसनेवा घरों में लगे थी 1060 फास्रें में फूर्ट को कि बनाएगा जैसे के तेल्गू में ओडियो में बैंगाली में माराटी में और उसके अलावा यह जो फिल्म ती यह फिल्म आज भी जाने जाती है टर्निंग पॉइंट के नाम से जाने के जब यह फिल्म रिलीस हुई तो यह फिल्म ने कमाई के साथ यह फिल्म इतने मेरे दिल के करीब होगी कि मैं आपको बता नहीं सकता मैं इतना ही बोलूँगा कि अगर आप लोग अब भी नहीं देखे यह फिल्म देखो और इतनी सबरदस फिल्म भाई चाहिव डैरेक्टर योगराज भक्ति टारिफ करो या एक्टर गनेश की आउस तो यह वीडियो नहीं देखा लेकिन आपको इतना पता दू कोई भी लैंग्विज होती ना इस फिल्म की फिल्म में जो मजा है ना वह आते ना वह आसू नहीं रुखेंगे अगर आपको दिल पत्तर नहीं आएंगे अदरवाइस आपको ड़ेफिनेटली आसू आएंगे आपको नेट्विस के एक सिर्स अल्टर कार्बन सीजन टू का रिवीव मिल जाएगा तो बस उसके लिए वेट करो तिल देन दुआ में याद रखना मैं हूँ राशिशिक और आप सब अरहाल एंटेटेनमर तिल देन बाई